स्टार्ट कर रहे हैं एक तरीके से माइक्रो एकनोमिक से माइक्रो एकनोमिक को बिलकुल बेस से हम इस्टार्ट करें कि थेorio of consumer behavior अब यहाँ पर आप यह देखे थेorio of consumer behavior इनकी उपहोगता के विवहार से समंदि जो थेorio और उनसे किस तरीके से क्वेस्टन पूछ जाते हैं वह मैं आपको बद्खाऊंगी कंजूमर थोरी स्ट्रडी ओफ हाव प्यूपल डिसाइड टू स्पेंड देर तो क्या करें कि यहां पर जो स्पेंड करने का कि मनि को किस तरीके से स्पेंड करेगा विक्ती और प्रेवेज़ेट को देखते हैं अपने बजट को देखते हैं और दुसरा है कि आप अपने हर्ट येन के अपने प्रेफरेंस को देखते हुए इन दोनों को मिलाकर हम कहते हैं कि आपका ये optimal behavior है एक तरीके से theory of demand जब हम बात करते है theory of demand theory of demand के अंदर theory of consumer behavior के बारे में आप बात करोगे theory of consumer behavior और theory of consumer behavior में कौन-कौन सी theory थी cardinal utility जो होती है इसका मतलब है जिसको हम utility को one, two, three, four में major कर सकते हैं फिर second, the indifference करो theory of cardinal फिर indifference करो कि आप बात करोगे और क्या बता रहे हैं यहां पर कि जो cardinal नहीं है ordinal है तो the cardinal utility तो आपने देख लिए कि one, two, three, four में major करते हैं और जो indifference करो के अंदर जो utility है वो क्या होती है ordinal waste होती है ordinal है इस bracket में है दर रिवेल्ड पर रिफ्रेंस हाई पोती है मैंने आपको कल भी बता कि रिवेल्ड पर रिफ्रेंस का मतलब होता देखना यह पूरी पूरी त्योरी जो हो market observation बेस्ट है उसकी बाद है consumer surplus consumer surplus आप जानते हैं जो simple meaning होता है यहां पर हम आपको mathematical proof भी करके दिखाएंगे consumer surplus का क्या मतलब होता है इसका मतलब होता है कि जितना आप देना चाहते हो और वास्तों में जितना आप देते हो उन दोनों का difference होता और फिर कुछ application है इन डिफ्रेंस करो कि उनके बारे में हम जानेंगे यह सारे के सारे topic क्या है important है तो चलिए start करते हैं cardinal utility analyze अब देखिए सबसे पहले जो estrate हो या फिर net हो कोई भी आप PGT level का question पूछते हो तो सबसे पहले यह पूछा जाता है कि cardinal utility जो है उसको किस ने analyze क्या था तो आप बताओगे अब आपसे पूछा जाता कि उपयोगिता जो utility जो है क्या उसका morality से कोई संब्ध है नैतिक्ता से कोई संब्ध है तो बिलकुल भी नहीं है देखिए एक सराब भी जब सराब पीता है तो उसको वह utility देती है एक जब बीड़ी पीने वाला जब बीड़ी cigarette का यूज करता तो उससे उसको utility मिलते है तो इसका नैतिकता से दूर दूर का भी संब्ध नहीं है अब देखिए उपयोगिता जो subjective है और इसमें किसी परकार की नैतिक महताव ने पाजाता देखिए अब देख यह subjective का क्या मतलब होता है यानि कि जो utility होती है वो person to person वैल करते है देखिए हम ए कि आजाए कि एपल को किसी ए परसंद करें फिर बी करें सी करें हो सकता कि सी परसंद को बहुत ज़्यादा पसंद हो इसको अच्छा लगता यह बिल्कुल भी इसको पसंद नहीं करता हो तो इसके लिए खराब है और भी हो सकता कि थोड़ा बहुत इसको पसंद करता हो लेक जरकाने गणना वाचक जो प्योगिता होती है उसका मतलब होता हम आप यह बता सकते हो कि अगर मैंने एक कप चाहे का पिया आपने एक कप चाहे से मिलने वाले यूटिलिटी जो है आप बता दे मुझे पांच मिली इच्छा मिली अब नमरिंग में बता पाते हो अगला मॉस् उप्योंगिता याणि कि जो यूटिलिटी है ूटिलिटी के बारे में इसके सबसे से पहले डूपिट ने दिया था फिर गोसिंड वोल्रस मेंजर और जैवन से जैसे एकनोमिक्स ने इसको स्पोर्ट किया था तो आप देखिए उपयोगिता के बारे में सबसे पहले बेंथ हमने बता अठार्वी स्थापदी में कार्डिनल जो यूटिलिटी है यानि कि जो ग पहले कुछ चीजे इंपॉर्टेंट है फिर नहीं है अब डेखिए कौन सी चीजी में थैट कि जो अजम्सन है इसका जो यूटिलिटी मेंजरेबल यहां पर आप यह देखिए जो उपयोगी तहना उसका आप मेजर कर सकते तरीके से किस में आप बता सकते हैं कि मुझे चा को numbering में बता सकते हो फिर जुसरा जो है most most important है कि marginal utility of money is constant इसका मतलब क्या कि marginal utility of money वो क्या है स्थीर है यह question भूत बार पुछागा है कि जब कार्डिनल utility है क्या उसमें marginal utility of money constant रहती है फिर change होती है तो यहां पर constant रहती है constant रहने का मतलब है कि आपके पास मान कर चलते हैं कि आपके पास 5 रुपे हैं 2, 3, 4 और 5 जो आपके पास 5 रुपे हैं अगर आपको यह पूछा जाए कि आपको अगर आपके पास पैसा कम होता चला जाए जैसे आपके पास 1 रुपे हो गया 2, 3, 4 और आपके पास 5 रुपे हो बचा तो एक ही तो आप यह नहीं है कि जब आपके पास 5 के पास थे तो आप बहुत ज़दा खुछते हैं अगर आपके पास एक रहे गया तो बहुत ज़दा दुखी हो गया नहीं आप सब की importance आपके लिए एक समान है इसलिए कहते हैं यहां पर जो यूटिलिटी है मार्जिनल यूटिलिटी है इसे मिलने वाली यूटिलिटी यह है आई होप यहां तक आपको यह साइल चीचे समझ में आ गई होगी होगे लिजिन ऊपला है आइकस्त्रा जैसे जैसे हम अक्स्ट्रा करते जाते हैं銀से संतुस्ट्रीए ज़ू composed कि मार्जनल इंपोर्टेंट है दोजार उनीस में क्वेस्टन भी पूछा गया अभी मापको दिखाऊंगे किस तरीके का अभी दिखार कि मार्जनल इंटी ओफ एक्स वह गरेटर देन है प्राइज ओफ एक्स से यह अब देखिए करें कि जो मिलने वाली यूटिलिटी एकलिपन में कहां पर होते Marginal utility of x इतना ही utility मिला इतना ही आपने उसवस्तु के लिए पेग किया लेकिन इस में इसको अur इसके खरीजते रहोगे जब तक इसके utility जो उसकी कियमत के बराबर नहीं हो जाती तो है इसका मतलब है कि उ स्क्राइब करता यहां पर हमने पर आपर प्राइज को यहां पर क्या लिया कॉंटरी को यहां पर क्या लिया कुंटरी को वैसे वैसे जो इससे मिलने वाली utility क्या है यह कोई भी जो commodity है उससे मिलने वाली utility decrease करेगी जो यह point है वो equilibrium का point है यह point आपको दिखाता है कि marginal utility of x और उस जितना आपने pay किया है दोनों के दोनों बराबर है अब देखिए meaning है कि जो और यह क्या downward slope है यह downward slope का पता है जैसे quantity increase important question है एक तो यह वह आपसे पूछता है कि क्या होगा अगर एक वस्तु से जो utility है marginal शिमान तो जो उपयोगिता वह ज्यादा मिलने इसके price कम है तो कब तक वह भोगता खरीता रहेगा यह निकि दोनों एक वल ना हो जाए इसका positive पूछ सकता कि price of x फिर क्या करेगा यहां तो इच्छा को जो भी वस्तु संतुस्ट करने की जो capacity होती है किसी वस्तु में वही क्या कहलाएगी utility कहलाएगी उसके बाद देखिए छटी जो जमसन है वो है independent utility बिल्कुल यह करें कि मान लिया जाए कि आप एक तो apple का यूज कर रहे हो और दुसरा आप यूज कर रहे हो मान जाए कि एक तरीके से कोफी का तो करें कि जो एक कोफी एपल का यूज कर रहे हो तो इसकी utility यह इसको बिल्कुल भी पुरभावित नहीं करेंगी इनका मतलब यह कि आपस में independent है आप एक बार में ही हिया तो सारा खा जाओ तो या फिर वह को जो डिए स्कते हो कि टो सब्सक्राषि का फ्रमॉला इंचे में से पुराने वाले वाले change in x x वोस्तों में change होने से उसकी उप्योगिता में कितना change आया अब आगे देखिए यहां पर यह most most important diagram है यहां पर यह total utility दिखागा यह marginal utility स्टार्टिंग आप देख रहे हो कि जो total utility है जब आप एक यूनिट्स लेते हो तो स्टाइम पर total utility क्या है जीरो है और उसी टाइम पर marginal utility भी क्या है जीरो है उसकी अब आप यहां पर यहां पर यह नंबर ओफ यूनिट्स को लिया गया है अब देखिए जैसे जैसे unit increase करती है वैसे वैसे total utility क्या करती है increase करती है but decreasing rate का मतलब है double से कम से बढ़ती है marginal utility जैसे जैसे increase करती है वैसे वैसे क्या है, increase करें, decreasing ratio बढ़ रही है, decreasing rate का मतलब होता है, जैसे कि माल ले जाए कि 5 है, 5 से 6 जाद 10 हो जाना है, तो यह होता है constant rate, लेकिन 5 से यह अब 7 चले गए, 8 चले गए, 9 चले गए, जो double से कम होता होता decreasing, तो यह जो utility कर रहा होता, वो increase करता बटे decreasing rate, तो यह दे कि यहां पर क्या हो जाएगा, आपकी marginal utility decline कर रही थी, आपकी marginal utility decline कर रही थी, बट positive थी, positive होगा जब इस line को cross कर लोगे, उसके बाद है, जैसे जैसे utility क्या हुआ, गटनी start होई, 30 से 28 से 18 तो वैसे वैसे जो आपकी marginal utility है, पहले 0 हुई, जब यह constant थी, उसके बाद क्या होगा यह negative start हो गई, तो आप question फूसता कि जैसे जैसे total utility increase करती है, तो फूसता किस तरीक से increase करती है, at a decreasing rate, लेकिन जो marginal utility उस टाइम पर जब यह increase करती है, तो marginal utility का क्या सीन होता, तब बताओगे कि decrease करती है, बट positive रहती है, जब total utility maximum हो जाती है, तो उस टाइम पर marginal utility आप देख रह होने का scope नहीं, तो extra unit से मिलने वाले जो इटलेटी हो जीरो हो गए, उसके बाद जैसे total utility decrease करती है, वैसे marginal utility का आप जाती है, negative हो जाती है, तो यह जब maximum होता है, तो इसको हम बोलते है, inflection का point, inflection के point का मतलब होता है, जहां से आपका करव जो हो, वो save change करता है, देखिए, आ देखने के लिए,